अलो मेरे नाम है चंद्रहास, श्टेडी स्मार्ट में आपका स्वागत है, दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे जनरल नॉलेज से पार्ट 3, अगर आप अरारवी ग्रूप डी या फिर एल पी एक्जाम के तेयारी कर रहें तो आपके लिए इंपोर्टेंट पार्ट है, तो मैं आपको इस तरह की जो एक्जाम है, उनकी तेयारी करा रहा हूँ, जनरल नॉलेज पर वीडियो आपको प्रवाइट कर रहा हूँ, यह तीसरा पार्ट है, तो जो प्रिवियस यर कोश्चन्स आए हुए, उनहीं को ले करके मैं वीडियो बना रहा हूँ, और भी जो और पार्ट हैं, जैसे कोडिंग, डिकोडिंग भी स्टार्ट कर दिया हैं, देरे-देरे सब कुछ मैं कम्प्लीट कर दूँगा, तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे, जिससे आपको सारे पार्ट मिलते रहें, और आपके तयारी आपको दे सकूँ, जिससे आपकी नॉलेज और बढ़ है, तो शुरुवात में कुछ आसान-आसान कोश्चन हैं, उनको भी देख लेते हैं, जैसे लिखावा है, इन्डॉमिटेबल स्पिरिट इस रिटेन बाई, यह बुक जो है, इन्डॉमिटेबल स्पिरिट यह किसके याद करके रखिए, क्योंकि उन में से बहुत सारे कुश्चन साते हैं, जैसे विंक्स ओफ फायर, यह क्या है, डॉक्टर अपडुलकलाम की ऑटोबाग्रफी है, और भी कई सारी बुक्स हैं, जैसे इगनाइटेड माइंड, यह भी अपडुलकलाम के द्वरा ही लिखी ग या फिर फाइनेस से रिलेतटर्म नहीं है, कि कौन सा ऐसा टर्म है, जो बैंकिऑ फिर फाइनेस कहीं भी प्रियुक्त नहीं होता है, तो क्रेडिट heure고 वो तर्म है जो आपका प्रेओक नहीं होता है ymn से 많은 हैं कोई है यृ लो h 3 संसे लो कंसंट्रेशन जाता तो आपका कहलाता है diffuser ठीक है और diffuser के हिंदी साइद विसरन होती है ठीक है तो वह होता है diffuser physics में प्रयोग होता है यहां पर banking या फिर finances से related वह नहीं है तीसरा question देखते हैं लिखा हुआ है sudden fall in barometric reading indicates तो आगे इसका जो इंसर है वह सबसे पहले तो आप यह समझे कि जो बैरो मीटर होता है वह क्या नापता है तो प्रेशर नापने का काम करता है तो कहरें कि अगर उसमें sudden fall हो अचानक से वह गिर जाए उसकी reading तो उसका मतलब क्या होता है यह बहुत ही famous question बहुत बार exam में पूछा जाता है तो अगर बैरो मीटर की जो reading है वह अचानक से गिर जाए तो उसका मतलब होता है वह indicate करता है किसी ना किसी स्टॉर्म के आने की मतलब कोई ना कोई तूफान अगर आने वाला होता है तो जो बैरो मेंट्रिक प्रिशर होता है फिर के लिजे कि जो बैर मेंट्रिक रेडिंग होती वह अचानक से नीचे गिर जाती है ठीक है next question देखते हैं लिखा वह विच वन ऑफ दा the following is self-employment program for educated unemployed youth कि इन में से कौन सा ऐसा प्रोग्राम है जो सेलफ एँप्लायमेंट के तहत काम करता है educated пож bugs के लिए प्राइम प्राइम मिनिश्टर्स रोजगार योजना या फिर शॉर्ट में इसको पी एम आर वाई कहते हैं यह है क्या तो जी हाँ यही वह ऐसा प्रोग्राम है जो सेल्फ इंप्लॉइमेंट प्रोग्राम आपका होता है एजुकेटड अनिम्प्लॉइड यूथ और गल्स के लिए फि से स्टार्ट कर सकें बाकी के जो जैसे स्वर्ण जैनती सहकारी रोजगार योजना तो यह तो मुझे कहीं मिला नहीं स्वर्ण जैनती सहरी रोजगार योजना जरूर था तो इस तरह की योजना का तो मैंने नाम सुना नहीं ठीक है नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्रा है यह जो प्रोग्राम है यह होता है फॉर वीडोस मतलब जो विधवाएं हैं उनके लिए या फिर आप कह सकते हैं फॉर वीडोस के लावा जो एडरली पिपल हैं उनके लिए मतलब जो जिनकी उम्र ज्यादा होगे उनके लिए या फिर आप कह सकते हैं कि जो डिसेबर्ड है उनके लिए ये प्रोग्राम चलता है, जिसके तहत उनको कुछ social assistant प्रोइट की जाती है, जिससे वो अपना गुजर बसर कर सके, ठीक है, तो इसका option कौन सा सही होगा, फर्स्ट वाला, ए, पांचवा question देखते है, अल बरूनी came to India वेट की, जो अल बरूनी है, वो इंडिया कि इसके साथ आया था, तो उसका answer मैं दो, इससे पहले मैं आपको बता हूँ, अल बरूनी के बारे में आपने सुना होगा, अल बरूनी को polymath कहा जाता है, ठीक है, polymath का मतलब क्या कि, जिसको अलग-अलग विश्यों का ज्यान हो, अल बरूनी के बारे में भी ये बात famous थी, उ फार्सी थे, पर्सियन scholar कहा जाता है इनको, तो वहां की भासाओं का ज्यान तो था ही, साथी साथ इनको संस्क्रित का भी ज्यान था, ठीक है, तो अल बरूनी काफी कहते हैं कि जो Muslim scholar थे, बहुत ही विद्वान एक scholar थे, अल बरूनी, ये किसके साथ इंडिया आये थे, तो इसका सही एंसर क्या है, डी वाला, कुछ लोग मुहमद गोरी को ले करके कन्फ्यूज हो सकते हैं, जो कि गलत है, ठीक है, ये महमूद गजनी के साथ इंडिया आये थे, नेक्स्टम कोशन देखते हैं, लिखा वाई, वेर इस मुल्ला पेरियार डैम लोकेटेट, तो मुल् है, वो है केरला में, ठीक है, ये बहुत ही पुराना डैम है, और ये डैम बनना कब स्टार्ट हुआ था, 1887 से इसको ये बनना शुरुआत हुई थी, इसकी मतलब तब से ये डैम आपका लोकेटेड है, और ये केरला में पढ़ता है, लेकिन इस डैम को ले करके बहुत बड ही ये डैम स्थित है, और ये डैम जब बना था, उससे पहले, एक साल पहले, 1886 में, इस डैम को 999 साल के लिए लीज पे दे दिया गया था, किसको तमिल नाडू को, तो यही वो कह सकते हैं कि जगड़े की जड़ है, इसी वज़ा से इस डैम को ले करके तमिल नाडू और के के जगड़ा है, उस समय तो अंग्रेजो का राजे था, तो उस समय इसको लीज पे दे दिया गया था, लेकिन उसके बाद फिर इस डैम के पानी को ले करके काफी ज़ादा जगड़ा हुआ है, जिसका आपको पता है कि कोर्ट में भी आपकी सुप्रिम कोर्ट वगरा नर रहा था क्योंकि इसको लीज पे दिया गया था तमिलनाडू को, सात्मा कोशन देखते हैं लिखावा है, जोग बनी, बिरातनगर, जैनगर, बीजापुर, बर्दी बास, लाइन्स कनेक्ट इंडिया टू, कि यह जो लाइन्स हैं, जो लाइन्स हैं, यह किसको कनेक्ट क इसको, तो यह जो कोशन है, यह 2013 का जो पेपर हुआ था, उससे तो मैंने लिया है, तो यह उस समय के हिसाब से करेंट का कोशन था, क्योंकि यह जो प्रोजेक्ट था, वो 2012 का प्रोजेक्ट था, इस प्रोजेक्ट के तहत क्या था, कि जोग बनी और बिरातनगर, जो की 18 किल नेपाल का हिसा, तो इसका सही option क्या होगा, नेपाल, ठीक है, बाद में फिर जैन अगर जो की बिहार का हिसा है, उसको यह नेपाल में पढ़ता है, बीजापूर, फिर आगे लाइन को एक्स्टेंड कर दिया गया था, बर्दी बास तक के लिए, ठीक है, तो यह आपका सही इसका answer क्या होगा, नेपाल इसका सही answer होगा, चली, आठवा कोशन देखते हैं, लिखा वाइदा, फोर्ट एट, पोलिकट वास बिल्ट बाई, यह जो कोशन है, यह थोड़ा टेकनिकल कोशन भी है, हिस्ट्री का कोशन तो है, लेकिन अगर आपको डीप नॉलेज नहीं हो बनाया था, लेकिन होता क्या है कि बात में, डच जो थे, उन्होंने पुर्टगालियों के उपर आक्रमण किया, उनको हराया, भगाया, और फिर इसी जो फोर्ट जो की पुर्टगालियों के द्वरा बनाया गया था, उसी की निव पे, उसी की फाउंडेशन पे अपना नय पुर्टगाली यफि नहों करके, द्वरा डच है, क्योंकि वह जो पुर्टगाली यह अभितक आपका है, तो यह सही अंसर होगा, कि ए जह जो पुर्ट है नहों छुगा था, नश्च हो चूगा था, यह आपका सही अंसर है, इसको लेकर कुछ ऐए कुछ और आप अई दस और उसको कहते है कि वह पलिकट जो लेक है या फिर जील है उसके किनारे बनाया गया है ताकि वो Bay of Bengal से ले करके कोरो मंडल जो कोश्ट है दोनों तरफ की जो दूरी है वहां से कवर की जा सके मतलब accessible रहे आसानी से आया जा सके तो ये पलिकट जो लेक है उसके किनारे ये बना हुआ है और ये कब बना था मतलब पूर्टगालियों को जब भराने के बाद डच लोगों ने इसको कब बनाया था 1613 इस्वी में इसे बनाया था इसका नाम क्या इसके नाम से भी कई बार कोश्चन आता है तो इसका नाम है गेल्डरिया ठीक है इसको गेल्डरिया फोर्ट भी कहते हैं ध्यान रखिएगा कई बार दा फोर्ट आप पोलिकट कह सकते हैं कई बार कह सकते हैं गेल्डरिया फोर्ट वास बिल्ट बाई तो गेल्डरिया जो फोर्ट है वो किसके द्वारा बिल्ट किया गया था डच के द्वारा ही बिल्ट किया गया था स्पेलिंग में कई जगा पे गेल्डेरिया इस तरीके से लिखा रहता है तो दुनों में कन्फ्यूज मन थोईगा एक ही फोड के ये नाम है तो मेरे ख्याल से इस से रेटेट अप कोई इसको लेकर के कहानी आपने बच्पन में सुनी होगी कि कबीर स्वामी रामानन के पास जाते हैं कि वो उनको अपना शिष्य बनाने लेकिन रामानन जो थे उन्होंने उनको इनकार कर दिया था कि वो उनको अपना शिष्य नहीं बना सकते हैं लेकिन कबीर ने भी ठान रखी थी कि वो रामानंद को ही अपना गुरू बनाएंगे और उन्हीं से वो गुरू मंत्रे लेंगे, तो कहते हैं कि रामानंद रोज जो है गंगा नहाने जाया करते थे, कबीर को इस बात का पता था, तो वो क्या किया, कबीर ने एक दिन अपने आपको एक बोरे में मतलब बंद किया, और अपने आपको इस तरह रखा जैसे बोरे के अंदर मिट्टी रखी जाती उस तरह का कुछ अपना वेश बना करके, वरानसी का जो घाट है गंगा की किनारे, वहाँ पे जा करके अपने आपको उस तरह इस्थापित कर लिया, उनको लग रहा था कि जैसे कोई क्या हो बोरा रखा गया हो, तो रामानंद आते हैं और उनका जो पैर है वो कबीर के पर पढ़ता है, कबीर के पर पैर पढ़ने के वाद जो उनको लगता होगा कोई आदमी है, तो उनके मुझ से निकल जाता है राम, राम, तो वो जो राम, राम था, कबीर ने उसी को अपना गुरू मंत्र मान लिया, कि उनके गुरु द्वरा दी गई, यह उनको गुरुमंत्र है, उसी गुरुमंत्र को लेकर के उन्होंने रामानंद को अपना गुरु बना लिया, ठीक है, मतलब रामानंद जी ने मना कर दिया था, और कभीर ने कैसे भी न कैसे करके गुरुमंत्र हासिल कर लिया, यह कहानी जो कि आपने बच्पन में पढ़ी होगी हो सकता है ठीक है next question हम देखते हैं लिखा हुआ है among the following which is the only snake that builds a nest की कौन सा ऐसा साप है जो घोसला बनाता है तो यह तो आपको पता ही होगा वो कौन सा साप है वो साप है king cobra king cobra ही वो साप है जो अंडे सेने के लिए फिर अंडे देने क लिए घोसला बनाता है ठीक है तो यह एकलौता ऐसा साप है साप की लगभग 3000 प्रजातियां होती है आपको पता होना चाहिए 3000 प्रजातियों के साप होते हैं और यह दुनिया के हर हिस्से में पाए जाते हैं सिवाए अंटार्क्टिका को छोड़ करके ठीक है तो अंटार् ख्याति ही है और यहां पर आपको क्या बता सकता हूँ मैं साप को ले करके जैसे यहां पे हैं है एक आप और समझके रखिए कि जो साप होते हैं उनकी जो 70% मतलब जो 70% साप होते हैं टीक है मतलब वह जो X ले करते हैं तो X ले करते हैं, 70% और 30% ये जैसे mammals सीधे बच्चे देते हैं, उस तरीके से क्यों सीधे सापों को ही जन्म देते हैं, तो ये 30% साप हैं, जो direct सापों को ही जन्म देते हैं, ये उनहीं जगा पर पाए जाते हैं, जहां पे बहुत ज़्यादा थंड हो, ठीक है, थंड प्रद तो गर्माहाट उतनी प्रदार नहीं कर पाएंगे कि उनके अंदर कोई जीवन उत्पन हो पाए तो इसलिए 30% जो प्रजातियां होते हैं सांप की वह ठंडी जगहों पे रहती हैं वह डारेक्ट बच्चे देते हैं लेकिन 70% जो सांप होते हैं वह एक्स देते हैं फिर उन ए हो जाएगी फिर भी पता देता हूं उरी पेरस कहा जाता है उन सांपों को जो अंडे देते हैं तो वैसे तो आपको पता चली गया कि कि आप यह प्रजाती है या पिर एक ही तरह का साँप है जो घोसला बनाता है अंडे देनेके लिए वह है किंग कोब्र नुज फिर मैंने आपको और भी जो डिटेल से आइस से रिलेटेड बता दी तो कुछ और आइस से तो आप आसानी से उसका एंसर कर पाएंगे नेक्स्ट देखते हैं लिखा चान बीबी वास्थ रूलर आफ ये कोर्शन हाला की पेपर में पूछा गया था तों क्या कहें वैसे चांड भीबी कहीं की रूलर नहीं थी हम इनको रीजेंट कह सकते हैं Regent का मतलब समझते हैं, Regent का मतलब सत्ता पे कोई ऐसा वेक्ति बैठा हो जो साशन करने लायक ना हो, जैसे कोई माइनर हो, कोई बच्चा हो, या फिर कोई बहुत ज़्यादा अगर ऐसा वेक्ति हो, जो capable ना हो शाशन करने के लिए, तो उसके पीछे से जो सरकार या फिर सत्ता को चलाता है, उसको कहा जाता है Regent, जो उस तक्त पे बैठा हो वेक्ति है, उसको सामने रख करके पूरा शाशन चलाए, चाहे वो जड़ाई की बात हो, चाहे सत्ता की बात हो, सब कुछ चलाए, वो Regent कहलाता है, तो चान बीबी Regent थी, कहां की Regent थी, यह भी थोड़ा सा technical सवाल है, कुछ लोग बीजापूर कहेंगे, और कुछ लोग एहमद नगर कहेंगे, ओरिजनली तो वो दोनों जगा की Regent थी, ठीक है, चान बीबी की जो पैदाईश थी, मतलब वो पैदा तो एहमद नगर में हुई थी, लेकिन की शादी जो बीजापूर के शाशक थे, उनसे हुई थी, तो सुरुवात में चान बीबी जो Regent थी, वो कहां की थी, वो बीजापूर की थी, और यह जो Regent बनी थी, कब से क पंद्रा सो नुन्यान बे तक Regent के तौर थी, और फिर पंद्रा सो नुन्यान बे में ही इनकी हत्या कर दी जाती है, इनहीं के कुछ सिपाही दलों के द्वारा, तो उसके बाद इनकी कहानी खतम होती है, तो यह अगर पूछा जाए इसका कोशन, कि चान बीबी वाउस, रू अगर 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 ऑप्शन में ना हो, तब आप बीजापूर लगा सकते हैं, नेक्स्ट कोशन देखते हैं, लिखा हुआ, विच आप दो फॉलोइंग डिजीज, इस कौश्ड बाइड बाइट ऑफ मैट डॉग, किन में से कौन सी ऐसी डिजीज है, जो होती है, तो आपने गाओं बगएरा में अपने आसपास भी सुना होगा कि जिसको पागल कुत्ता काट लेता है, अगर वो इंजेक्शन बगएरा नहीं लगाता है, तो वो जो बीमारी होती है, वो बीमारी होती है, जिसकी वज़ासे लोगों को पानी से डर लगने लगता ह तो उस बीमारी को क्या कहते हैं, यहां पे देखे लिखा हुआ है hydrophobia, तो यह बीमारी होती है, जो पागल कुत्तेगे काटने के वजा से होती है, तब अगर आप injection नहीं लगवाते हैं, तो एक और बीमारी का नाम उपर लिखा हुआ है hydrocephalus, यह जो बीमारी है, यह होती है चोटे बच्चों में, जिनके दिमाग के अंदर पानी बढ़ जाता है, फिर पानी भर जाता है, इस बीमारी को कहते है hydrocephalus, यह पागल कुत्तेगे काटने से नहीं होती है, ठीक है, नेक्स्ट कोशन देखते हैं, लिखा वाइदा, फेनॉमनन और समर स्लिप बाइ एनिमल कोट जो गर्मी के दिनों में सौ जाते हैं, आपने एक फेनॉमना सुना होगा कि winter sleep, winter sleep का मतला आपने देखा होगा कि ध्रुवी भालू होते हैं, वो क्या करते हैं, जो सर्दियों के दिन रहते हैं, उसमें वो sleep में चले जाते हैं, और अपना metabolic system होता है, उसको इतना log कर ले छे सात महिने तक सोटे ही रहते हैं उठते नहीं है तो वह स्लीप होती है winter वाली इसको कहा जाता है hibernation लेकिन जो summer sleep भी होती है जैसे winter की sleep है वैसे summer sleep भी होती है animals में तो कुछ सारे अनिमल्स नहीं summer sleep को use करते है कुछ animals यूज करते हैं तो वह समर Sleep होती है, यह क्या कहलाती है, तो इसका answer है B वाला, इसका answer क्या है, बी वाला, ऐस्टीवेशन, इसका, इसका सही एंसर है, His T Gao में भी क्या होता है कुछ जानवर जैसे for example में आपको बता दूँ जैसे कुछ snails होती है snails की कुछ प्रजातियां होती है जो गर्मियों के दिनों में मतलब गर्मियों का जो दिन होता है estivation का मतलब क्या होता है या मोक्ष वो तो सब मनुर से प्राप्ट करना चाहते हैं जानवरों के अंदर तो नहीं होता है चौद्वा क्वेशन देखते लिखाव है deforestation results in which of the following की deforestation की वज़ा से क्या होता इन में से drought, flood, soil erosion, all of the above देखें deforestation जिसको आप समझते हैं वन और मूलन जिसको हिंदी में कहते हैं मतलब पेणों को बहुत अधिक संख्या में काट देना ठीक है समाप्त कर देना तो वो कहलाता है deforestation तो अगर पेण नहीं रहेंगे पहली बात तो सूखा तो पढ़ना ही है तो यह तो होता ही होता है फलड आती है कि नहीं इसको थोड़ा देखते हैं Soil erosion भी होता है मतलब मिट्टी का कटना जब पेण ही नहीं रहते हैं तो आपने देखा होगा कि मिट्टी अपने आप ही बह जाती है क्योंकि पेण की जड़े रहती हैं वो मिठी को पकड़ रखती है घंगल रहता है वहां पर बाड़ भी आ जाए तो क्लिटी सारी सारी कटार में चली जाती है तो होता ही होता है तो अगर आप आपको 14 नहीं बहुता है तो भी समझ सकते हैं इसका इंशर दी वाला होगा की invested दो इंसर नहीं हो सकते हैं, एक एंसर सही होगा, मतलब यह तीनों काम होते हैं, deforestation से, flood भी बहुत जाद आती हैं, अगर पेण नहीं है, तो उसके बहुत सारे regions हैं, क्योंकि एगर कहीं किसी जगा पेण नहीं होंगे, तो क्या होती है, मित्ट का पानी होता है, जरूर सबस्के upward उतना सोख नहीं पाती है, क्योंकि मित्ती होता मित्य को पानी नहीं नहीं पाती है, और période रहते हैं, पिक नारे रहते हैं पकड़े निए जिससे अगर पानी निकल पाता है, या फिर जो कटान होता है, वो हो नहीं पाता है, जिसके वज़ासे पानी अंदर घुसे, ठीक है, लेकिन अगर पेंड ही नहीं रहेंगे, तो जो कटान होगा, वो कटता जाया और पानी धीरे-धीरे नदी को छोड़ करके बाहर भी आने लगता है, और इसके बहुत सारे रहते हैं, तो जड़ों से जो भी पानी मिट्टी के अंदर रहता है, उसको सोख लेते हैं, तो पानी सोखने के बाद मिट्टी सूखी रहती है, तो अगर ज्यादा बारिश होती भी है, या फिर पानी आता भी है बाहर से, तो मिट्टी उसको एब्सॉर्ब कर लेती है, जि इसका अंसर देखे ही हिंदू अंडिवाइडड़ फैबली तो हाँ यही इसका सभी अंसर है यह वाला ही बाकी उप्शन पढ़ने की जरो थे ने हिंदू यूनिफाइड फैंडी हाइली और बनाइच फैंडी यह सब गलत है ठीक है जो हुटा है यह हिंदू फैंबली क्रियेट किया हुआ है आपने तो कुछ टैक्स में आपको बचता एक्स्ट्रा मिलती है कुछ टैक्स आपका बचता है इसको लेकर करके एक कुशन और पुछा जाता है कि हिंदू अंडिवाड़ेट फैमली में जो प्रमुक होता है मतलब जो सबसे उपर होता है परसन उसको क्या कहा जाता है तो उसको हिंदी में कहा जाता है करता मतलब हिंदी इंगलिस सब में उसको करता ही कहा जाता है यह जो सबसे सीनियर मोश्ट मेंबर होता है फैमली का उसे ही करता मा सा था तो अब आप देखिए इसके option क्या है होई साला संगमा सलुवा कौन सा इसका सही option है विजय नगर सामराज के लिए तो विजय नगर सामराज का जो पहली डाइनेश्टी थी वो थी संगम वन्स ठीक है जो विजय नगर सामराज था ये कहते हैं कि दो भाईयों हरीहर और बुक्का यहां रखियेगा दो भाई थे एक था ह्रीहर और दूसरे भाई का नाम था इन दोनों भाईयों ने विजय नगर सामराज की स्थापना की थी संगम-वन्स के नाम से इस राज्वन्स की स्थापना की थी तो इनके बारे में और कुछ चीजें जैसे आपसे पूछी जा सकती हैं कि ये दोनों भाई इससे पहले कहा थे तो ये प्रताप रुद्रदेव के सामन्त ये दोनों भाई थे विजय नगर समराज की स्थापना करने से पहले फिर 1336 इस्वी में उन्हों ने विजय नगर समरा क्या थी हमपी ध्यां रखेगा हमपी विजय नगर समराज की राज़ानी थी इसकी राज़भाषा कह सकते हैं तो इसकी राज़भास क्या थी प्रत्थानी से बता सकते हैं और संगं स प्रसम reader थांगे होंगे इसको आगे बढ़ते हैं लिखा हुआ है कि किसके शाशनकाल में साशी का जो स्टूप है उसको बनाया गया था तो किसका साशनकाल था तो वो साशनकाल था दग्रेट अशोक जिनको कहा जाता है महान अशोक तो इसका पहला जो option है वही सही है कि अशोक के शाशनकाल में उनके दिसा निर्देश के अनुसार साची स्टूप के स्थापना की गई थी तो साची स्थापना थी आपको पता होगा स्थाप जो है बौधों के लिए पवित्र जगा है जहां पे महत्मा बुद्ध के जो भी आउशेश थे उनको रखा जाता है इस तूपों में तो वही एक आपका था साची का इस तूप ठीक है यह कहां पे है कौन से राज में मद्ध प्रदेश में पढ़ता है भौपाल के पास ठीक है तो यह आपका question है इसका सही यह एंसर है अर्शोप ठीक है नेक्स्ट देखते हैं लिखावाए स्वधार खीम औभ गॉऔर्मेंट ऑफ इंडिया की स्वधार जो इसकीम है गॉऔर्मेंट ऑफ इंडिया की यह चलाई गई थी किसके यह वुमेंस के लिए ठीक है लिखावा जो सी ऑप्षन वुमें इंड डिफिकल्ट सरक्म्टेंस मतलब ऐसी औरतें जो कठिन परिस्थितियों का सामना कर रही हैं उनके लिए स्वधार इसकीम चलाई गई थी जिसके तहत उनको मतलब शेल्टर किया जाएगा फूड किया जा जेल में रही हो और जेल से बाहर आने के वाद उनको कोई अपनाने को तयार नहीं है या फिर वो विधवा हो किसी तरह की वो कठिन परिस्थिती में हो वो इस तरह की जो सर्विस स्वधार उसका लाभ उठा सकती है ओके नेक्ष्ट कोशन देखते हैं लिखा हुआ है लेज सब्सक्राइब करने में बहुत महत्पुन योगदान देखा और इसके बाद अंग्रेजों ने एक एक्ट लेकर आये थे जिसको कहा गया था विड़ो हिंदू विड़ो रिमैरिज एक्ट कौन सा एक्ट था 1856 ये एक्ट लाए गया था जिसके अनुसार कोई भी विधवा फिर से विवाह करने के लिए स्वतंत्र थी ठीक है तो ये कौन थे इस्वर चंद विद्या साग लाइस वाय सराय तो भारत के प्रत्थम या फिर वाय सराय थे ठीक है अब फंस्ट ये कैसे थे आप कहेंगे क्योंकि Lord Canning से पहले जो पोश्ट थी वो क्या कही जाती थी वो कहते थे Governor General ठीक है वो ये पोश्ट हुआ करती थी लेकिन 1856 में Company का जो शाशन था उसको समाप्त करके ब्रिटिश सरकार ने जो कंट्रोल था वो अपने हाथ में ले लिया था फिर इस पोश्ट को खतम करके जो वायसराय की पोश्ट थी इसको सुरू किया था और भारत की इसलिए प्रथम वायसराय माने जाते हैं Lord Canning ठीक है तो एक कोश्ट से आपको दो तीन यहाँ पर answer मिल जा आते हैं तो आपको अगर कोई कोशन पूंचा जाए तो असानी से बता सके नेक्स्ट कोशन देखते हैं लिखा ओए दर नागार्जुन इंसक्रिप्षिन प्रोवाइड इंफॉरमेशन अभड यह तो बहुत ही फेमस कोश्टन है कि जो नागारजुन इंसक्रिप्षिन है पोकिस के बारे में information provide करता है तो नागार्जुन inscription बॉध्धिज्म या फिर बॉध्धिज्म के बारे में सारी information provide करता है ठीक है अब एक किस्वां question देखते हैं लिखा वाई prohibition of discrimination on grounds of religion, race, caste, sex, or place of birth is mentioned in यहां पर बताने का प्रयास क्या मतलब question पूश रहे हैं कि religion, race, caste, sex, और place of birth के रूप में अगर कोई विभेद करता है तो इसका जो प्रतिशेद है वो कौन से article में है मतलब इसको कौन से article के तायद हमको prohibit किया गया है कि हम अपने देश में किसी विवेक्ति को religion, race, caste, sex, और place of birth के रूप में हम उसके साथ भेदभाव नहीं कर सकते हैं तो यह article है article 15 समानता का जो अधिकार है उसी के इंतरगत जो article 15 है समानता के अधिकार में कितने articles हैं? article 14 से लेकरके 18 तक जो articles आते हैं वो समानता का आधार प्रवाप्रदान करते हैं और उसमें जो पंद्रवां article है वो यही है कि religion, race, caste, sex और place of birth के रूप में हम किसी के साथ विवेद नहीं कर सकते हैं वेदभाव नहीं कर सकते हैं article 14 को लेकर भी सवाल काफी आते है architectural 14 को लेकर के सवाल क्या है या फिर artists 14 है क्या तो article 14 बताता आए कि कोई विवेक्ती को कहते हैं कि वह समता और विधी का समान सरच्छन उसको प्रदान होता है मतलब कोई भी वेक्ती हो इस देश में रहने वाला वो कानून के सामने क्या है समान है अमेर गरीब किसी धर्म संप्रदाय जाती ऐसा कुछ नहीं है कानून के समान सबको समानता है और सबको कानून का सरच्छन प्राप आर्टिकल 17 के तहत किया गया है एक आर्टिकल 18 है जो सबसे आख़ी आर्टिकल में जो राजा, महराजा थी उनत्रा की उपाधियों का अन्त कर दिया था अब कियों वही उपाधिया माने होंगी जो कि आप खुद से कमाएंगे या या फिर जो सहचनिक आधार पे होंगी जैसे डॉक्टर इंजीनियर यह सब अपाधियां तो रहेंगी लेकिन राजा महराजा दीवान और यह सब अपाधियां थी खतम कर दीगी तो यह था आइटिकल 18 ठीक है तो यह जितने आइटिकल इंपोर्टेंट थे मैंने आपको बता है उसको भी कुछ न कुछ कानूनी सरनेशन प्राप्त होते हैं आइटिकल 15 क्या कहता है कि हम religion, race, caste, sex और place of birth के रुप में किसी के साथ विभेद नहीं कर सकते हैं भेदभाव नहीं कर सकते हैं आइटिकल 17 ने क्या कह था कि अंटेच बिल्टी अस प्रिश्टा का अंत कर दि इंजिनियर हो गया यह सब तो यह सब रहेंगे और सारी तरह की उपाधियों को खतम कर दिए आप सोच चलेंगा आइटिकल 16 कभी पूंचा नहीं जाता है बहुत ही rare of rare case में पूंचा जा सकता है आइटिकल 16 में कहा गया है कि लोख नियोजन के विसाय में और सर को की समानता ठीक है तो यह आर्टिकल 16 है समानता का अधिकार के इंतरगत ही आता है 22 कोशन देखते हैं अब यहां पर करेंट अफेर के कोशन है विच कंट्री हैज बिन इलेक्टेड ऐस दा वाइस प्रेजिडेंट ऑफ दा फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स FATF अभी यह हाल ही मे को ग्रेलिष्ट में डाला गया है तो इसी लिए यहां पे कुछ लोग पाकिस्तान एंसर टिक कर सकते हैं जो कि गलत है चर्चा में पाकिस्तान पाकिस्तान और FATF ही था तो ज्यादा तर लोग वहीं से कंफ्यूज रहेंगे जबकि यहां पर कोशन क्या पूछा जा रहा है कि वाइस प्रेजडेंट के रूप में किसको निक्त किया गया है कौन सी कंट्री को तो वो कंट्री है चाइना पाकिस्तान का परम्मित्र पाकिस्तान के परम्मित्र ने ही उसको ग्रेलिष्ट में डलवा दिया ठीक है तो यह था चाइना नेक्स्ट हम बात करते हैं यह तैस थी 78 और जो पहले रैंक थी भारत की वो थी 79, 2016 में अब ये रैंक हो गई है 88 तो इस हिसाब से भारत को कुल total 100 में से कितने नंबर दिये थे 40 नंबर पुरदान किये गए थे और इस रैंकिंग के अनुसार जिसको 0 नंबर मिलते हो सबसे अधा corrupt देस होता है और जो 100 नंबर जिसको मिलते हो सबसे कम corrupt देस होता है और पर कर लिए वहां पर corruption का नामों निसा नहीं नहीं होता है तो भारत को मिले हैं इसमें 40 नंबर फिर एक कोशन इससे और आ सकता है कि ये जो index है ये किसके द्वारा न तो डिस्क्राइब कि जो मॉडरेट टर्म है या पिर कह सकते हैं उदारवादी जिसको कहते हूं किसके लिए यूज नहीं किया जा सकता है गोपाल कृष्ण गोखले दादा भाई नौरो जी यह क्या है फिरोष्य आमेहता विपिन चंद्रपॉल तो आपको पता होना चाहिए लाल बाल पाल यह बड़ा फेमस आप कह सकते हैं कि तीन लोगों के नाम को ले करके बनाया गया था लाल बाल और पाल तो उसी पाल का एक हिस्सा थे लाल का मतलब क्या था लाला लाजपतराय बाल का मतलब क्या था बाल गंगा धर तिलक दो लाल बाल पाल यह थे जो गरम दल का हिस्सा और और बाकी जैसे गोपाल कृष्ण गोखले दादा भाई नौरोजी फिरोष्षा मेहता और इसमें कुछ नाम जोड़ सकते हैं मदन मोहन मालवी महादेव रनाडे यह सब उदारवादी थे या पिर कह सकते हैं नरम दलके थे ठीक है तो हम लाल वाल पाल को याद रखें तो इस क्या थे बहुत प्रसिद्ध तो आपको पता होना चाहिए कि जो MS अनंत रमन थे वह बहुत ही प्रसिद्ध वाइलनिष्ट थे मतलब वाइलिन वादक थे तो वाइलिन वादक होने के वजासे इसका सही अंसर क्या होगा बी वाला क्यों क्या थे म्यूजीशियन थे ठीक है इस फिल्ड से आते थे म्यूजीशियन थे बहुत ही प्रसिद्ध वो वाइलनिष्ट थे तो यह था पचीन सवा कोश्चन तो इसी के तहट सारे कोश्चन हो जाते हैं खत्म मेरे खाल से आपको समझ में आया होगा वीडियो 25 कोश्चन जो मैंने लिये हैं सिर्फ 25 कोश्चन जिससे और लोगों तक भी वीडियो पहुंच सके मुझे भी अच्छा रगए कि ज्यादा ज्यादा लोग इस वीडियो को देखें तो हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए have a nice day and bye